हमारी नेक्स्ट थ्योरम है, for any collection alpha of subset of X there is a smallest algebra A star containing alpha. ये आपकी नेक्स्ट थ्योरम है, यानी कि यहाँ पे कोई ना कोई जो आपका अलजेब्राज का सेट लेते हो ए स्टार जो इस अल्फ़ा को भी कंटेन कर रहा है वो स्मॉलेस्ट अलजेब्रा होगा किसी सेट एक्स के ऊपर। तो मान लेते हैं एफ आपने फैमिली ले ली किसकी, अलजेब्राज की, और जो अलजेब्रा है वो किस किसके सेट से है, एक्स सेट, और जो किसको कंटेन कर रहे हैं, अल्फ़ा को। तो let F is equal to B star, B star be an algebra of subset of X with containing alpha, यानी कि एफ डिफाइन कर लिया हमने। नाउ जो आपने अलजेब्राज लिए हैं जो अल्फ़ा को कंटेन कर रहे हैं उनके इंटरसेक्शन को मैं क्या बोल देता हूँ, ए स्टार बोल देता हूँ, क्योंकि ए स्टार को हमने क्या प्रूव करना है, स्मॉलेस्ट अलजेब्रा कंटेनिंग अल्फ़ा। तो अब इस ए स्टार को हम क्या प्रूव करेंगे, अलजेब्रा प्रूव करेंगे, यानी कि दो कंडीशंस थी, यानी कि कोई भी दो एलिमेंट या फिर सेट बोल दें इनको, ए स्टार के लेंगे उनका यूनियन भी इसमें से होना चाहिए। और सेकंड क्या था, कोई भी सेट लेते हो तो उस अलजेब्रा के अंदर उसका क्या था, कॉम्प्लीमेंट आपका उसके अंदर बिलोंग होना चाहिए। तो देखो since for each alpha belongs to B star, यानी कि प्रत्येक अल्फा बी स्टार में बिलोंग कर रहा है ना, तो उनके इंटरसेक्शन में भी करेगा और उनके इंटरसेक्शन में करेगा तो ए स्टार में भी बिलोंग हो गया। Now we prove A star is an algebra. तो आप दो एलिमेंट ले लो, एक तो आपने ए ले लिया, एक आपने क्या ले लिया, बी ले लिया। अब ए स्टार में बिलोंग कर रहा है तो ए किसमें बिलोंग करेगा, इंटरसेक्शन ऑफ बी स्टार में। इसी प्रकार ये चलता रहेगा। तो इंटरसेक्शन ऑफ बी स्टार में बिलोंग कर रहा है मतलब प्रत्येक बी स्टार में बिलोंग कर रहा है। इसी प्रकार बी किसमें कर जाएगा, प्रत्येक बी स्टार में बिलोंग कर जाएगा, और बी स्टार आपका अलजेब्रा है तो A union B belongs to B star हो जाएगा भाई, ठीक है। ए यूनियन बिलोंग बी प्रत्येक बी स्टार में बिलोंग कर रहा है तो उनके इंटरसेक्शन में करेगा, और उसके इंटरसेक्शन को आप क्या लिख देंगे, ए स्टार, यानी कि फर्स्ट प्रॉपर्टी आपकी क्या हो चुकी है, सेटिस्फाई। अब देखो सिंस ए बिलोंग कर रहा है किसमें, बी स्टार में, क्योंकि ए आपका किसमें बिलोंग कर रहा है, इंटरसेक्शन ऑफ बी स्टार में, तो प्रत्येक बी स्टार में करेगा। बी स्टार अब क्या है, अलजेब्रा। अगर अलजेब्रा है तो सेकंड प्रॉपर्टी क्या कहती है, इसका कॉम्प्लीमेंट भी किसमें बिलोंग करेगा, बी स्टार में। ए का कॉम्प्लीमेंट यानी कि ए वगैरह ये सब सेट कहाँ से ले रखे हैं आपने, एक्स से ले रखे हैं, तो ए का कॉम्प्लीमेंट क्या हुआ, एक्स माइनस ए किसमें बिलोंग कर जाएगा, बी स्टार में। अब ये प्रत्येक बी स्टार में बिलोंग कर रहा है तो उनके इंटरसेक्शन में भी करेगा, और इसको क्या लिख देंगे, ये आपकी दूसरी प्रॉपर्टी क्या लिख देंगे, thus A star is an algebra. यही हमने क्या करना था, प्रूव करना था। सेकंड है let A star be an algebra of subset, A star आपका अलजेब्रा है ऑफ सबसेट्स का, and A I be a sequence of set in A star, यानी कि ए आई यानी कि जो आपकी ए स्टार है ना उसमें यानी कि सीक्वेंस ले ली, then there exist a sequence B I of sets in A star, यानी कि तब एक सीक्वेंस और एग्जिस्ट होगी, उसको बोल दिया आपने बी आई। किस प्रकार होंगी कि जो आपस में इन ये क्या होंगी, डिसजॉइंट होंगी, यानी कि B N intersection B M is equal to five four N not equal to M, यानी कि जैसे जो आपकी सीक्वेंस ली है ना बी आई, ये आपस में क्या है, डिसजॉइंट है, यानी कि अगर अन और एम सेम नहीं है तो बी एन और बी एम में कुछ भी कॉमन नहीं होगा। और साथ में क्या प्रूव करना है कि जो आपने सीक्वेंस बी आई ली है इनका यूनियन करोगे आप, आर्बिट्रेरी यूनियन, वो किसकी इक्वल आएगा, जो आपने पहले मान रखी ए आई उनके आर्बिट्रेरी यूनियन के बराबर। ये चीज़ हमने प्रूव करना है।
तो let A I be sequence of set in A star, हमने सेट कर दिया कि जो बी आई है वो किसकी इक्वल ले ली हमने, ए वन की इक्वल। अब बी के को क्या मान लिया, ये चीज़ हमने मतलब लेके चलनी है भाई, याद रखनी पड़ेंगी चीज़ें। And B K is equal to A K minus, अब यानी कि ए के ले लिया नहीं यहाँ पे, अब ए का जो A one A two union लेना है कहाँ तक, के माइनस वन तक, के की वैल्यू कितनी लेनी है, greater than equal to two, क्योंकि यहाँ पे एक तो आप कर ही चुके हो और ये आपका ये है भाई B one is equal to A one. तो अब यानी कि बी टू कितना हो जाएगा, A two minus A one union A two, B three कितना हो जाएगा, A A three minus A one union A two हो जाएगा। तो यानी कि इसमें हम जब यानी K is equal to two put करेंगे तो कितना आएगा, देखो आ जाएगा B two is equal to हो जाएगा A two minus A one. इसी प्रकार बी थ्री कितना हो जाएगा, A three minus A one union A two, ये हो जाएगा भाई, ठीक है। अब इनको क्या लिख सकते हो, ए वन ए वन से लेके के माइनस वन तक का यूनियन है तो यूनियन लिख दो I is equal to one से के माइनस वन। अब आप ए माइनस बी का फार्मूला जानते हो, ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट, तो ये माइनस की जगह इंटरसेक्शन और इसका क्या कर देंगे कॉम्प्लीमेंट। अब डी मॉर्गन लॉ क्या करता है, जो यूनियन होता है उसको क्या बना देगा इंटरसेक्शन, यानी कि हम जानते हैं डी मॉर्गन लॉ में ये होता है ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट लो आप तो क्या हो जाएगा ए कॉम्प्लीमेंट, इंटरसेक्शन का यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, तो इनका कॉम्प्लीमेंट हो गया ए आई का और यूनियन का क्या हो गया इंटरसेक्शन। अब यानी कि इंटरसेक्शन तो एसोसिएटिव होता है तो यानी कि इसको लिख देंगे ए के इंटरसेक्शन that that that. कहने का मतलब जो बी के है वो किसके अंदर कंटेन करेगी, ए के में, क्योंकि बी के क्या है, ए के और इन सब का इंटरसेक्शन, इसका मतलब बी के किसमें भी है, ए के में, इसको क्या मान लिया हमने, टू मान लिया भाई। सिमिलरली आप बी आई ए आई में दिखा दो, बी जे ए जे में दिखा दो, आई की वैल्यू हमने छोटी ले ली किससे, जैसे आई और जे क्या है आपके नेचुरल नंबर है। अब पहला हमने प्रूव करना है B I intersection B J. अब देखो B I intersection B J निकालो, बी आई आपका एस डी, बी जे को आप ये लिख दो, ठीक है, बी जे को क्या लिख दिया इसके हिसाब से ए जे, ये रहा इंटरसेक्शन, यानी खोल सकते हैं एसोसिएटिव हो गए, A A J minus one, ये उल्टा चल पड़ा है यहाँ से, A J minus one dash, A J minus two last में आ जाएगा ए टू डैश और ए वन डैश, यानी कि इसका यूज किया है हमने यहाँ पे। अब देखो बी आई बी जे की value B I intersection A J, ये सारा यूँ का यूँ फिर से लिख दिया, यानी कि A J intersection A J minus one dash, A J minus two dot dot A J और dot dot A two A one dash. अब अब जो सेकंड इक्वेशन है ना, वो क्या करे कि बी के किसमें बिलोंग करेगा आपका, ए के में। तो यहाँ से देखो बी के आपका ए के में है, तो यहाँ पे बी आई किसमें हो जाएगा, ए आई में, इक्वल टू का साइन किसमें आ जाएगा, कंटेन करे में, यानी कि ये किस इक्वल टू की जगह क्या आ जाएगा सबसेट, यानी कि ये कंटेन करेगा इसमें। अब ए आई का इन सब के साथ में क्या है इंटरसेक्शन, और आई की वैल्यू क्या है किससे छोटी है जे से, तो यानी कि कहीं ना कहीं आई छोटा है जैसे, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आई है बीच में, यानी कि ए I dash term कोई ना कोई है, यानी कि ए आई का कॉम्प्लीमेंट। अब ए आई का मैं ए I dash के साथ में इंटरसेक्शन करूंगा तो ये तो ए आई है, ए आई का कॉम्प्लीमेंट क्या आएगा, एम्प्टी आएगा, और ये बाकी एज it is. और एम्प्टी का किसी के साथ भी लोगे, यानी कि फाइला क्या बोलता है, A intersection phi is equal to हमेशा क्या होगा, फाई, यानी कि इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, फाई। यानी कि B I intersection B J किसके अंदर कंटेन हो गया, फाई के अंदर हुआ। और हम ये जानते हैं कि कोई भी एम्प्टी सेट होता है वो सब का सब सेट होता है, तो फ्रॉम थ्री एंड फोर से क्या लिख देंगे, B I intersection B J is equal to phi, यानी कि इसको क्या लिख सकते हैं, B N intersection B M is equal to empty for all n not equal to m, क्योंकि जो बी आई और बी जे में क्या लिया था हमने, आई छोटा है किससे, जैसे, तभी तो यहाँ से हमने बीच में से कोई टर्म ली है ए I dash. एक पार्ट हो गया। अब नेक्स्ट पार्ट करते हैं, यानी कि इनका यूनियन करें बी आई का और ए आई का, तो वो क्या है, इक्वल है। Now from equation two, यानी कि आपने क्या माना था, बी के कंटेन करेगा किसमें, ए के, तो वो इससे ये लिख सकते हैं is equal to one से इन्फिनिटी, बी आई कंटेन करेगा union of I is equal to one से इन्फिनिटी। अब हमें देखो क्या प्रूव करना है, union of I is equal to one से infinity, B I is equal to union of I is equal to one से इन्फिनिटी ए आई। अब ये कब इक्वल होगा, जब ये तो इसमें कंटेन कर जाए और जब ये इसमें, तो यानी कि ये तो इसमें कंटेन करवा दिया हमने, इसको मान लिया थ्री। अब इसको इसमें कंटेन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका कोई भी आर्बिट्रेरी एलिमेंट लेना पड़ेगा, वो इसमें कंटेन करवाना पड़ेगा। तो let x belongs to union I is equal to one से इन्फिनिटी ए आई। अब यानी कि इनके यूनियन में तो किसी न किसी ए में है, इंटरसेक्शन में तो आप बोल देते प्रत्येक में होगा, लेकिन यूनियन में तो क्या बोलेंगे, एटलीस्ट वन, यानी किसी एक में तो है ही है। और वो मान लिया कि जो एक्स आपका ए आई में है ना, तो आई की वैल्यू सबसे छोटी कब आ रही है, अन कहने का मतलब आई की value greater than equal to n ले रहे हो ना, तब एक्स बिलोंग कर रहा है। Let n be the smallest value of I such that x belongs to A N. कहने का मतलब एक्स ए आई में बिलोंग नहीं करेगा कब तक, जब आई की वैल्यू आप कहाँ से कहाँ तक लोगे, वन से एन माइनस वन तक। That means x belongs to A N minus union of I is equal to one, n minus one लिख सकते हैं। देखो एक बात बताओ, अगर कोई एलिमेंट ए में है और कोई एलिमेंट बी में नहीं है तो उसको क्या लिख सकते हैं, x belongs to A minus B, क्योंकि ए माइनस बी में कौन से एलिमेंट आएंगे, ए के वो एलिमेंट आएंगे जो बी में ना हो, वही तो आएंगे ना। तो यानी कि यहाँ पे इसमें एक्स है ही नहीं तो इसको घटा दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो क्या लिख दिया, x belongs to A N minus union of I is equal to one से एन। तो एक्स आपका किस में बिलोंग था, बी एन में हो जाएगा, यानी कि यहाँ से क्या लिख देंगे, this imply that x आपका किस में बिलोंग हो जाएगा, बी एन में। This implies that x belongs to union of n is equal to one से इन्फिनिटी बी एन, यानी कि एक्स आपने इसका एलिमेंट लिया था, इसमें प्रूव कर दिया, that means ये इसके अंदर क्या हो जाएगा, कंटेन हो जाएगा। फ्रॉम थर्ड और फोर्थ से आप क्या लिख दोगे, दोनों आपस में क्या हो जाएंगे आपके इक्वल, क्योंकि ये जो वैल्यू है ना ये आपके पीछे आई हुई है, बी एन को आपने मान रखा है, ये रहा, ये मान रखा B N is B K is equal to A K minus that, इसका यूज किया यहाँ पे ए एन माइनस वन, इसकी की जगह क्या रख दोगे यहाँ पे, बी एन रख दोगे, यही तो है, ठीक है। तो ये आपकी थ्योरम प्रूव हुई।